हापुर हलचल के साथ प्यार बनाए रखने के लिए धन्यवाद आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हमारे पुराने इंप्लॉई शुशिल सर्मा के साथ अब हमारा कोई तालूकात नहीं है वह अब किसी भी रूप या विशे से हमारे चैनल से जुर्य हुए नहीं है धन्य चेतर में एक 6 साल की मासूम बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया जहां पड़ोस के रहने वाले एक नाबालिग ने 6 वर्षी मासूम के साथ रेप की वारदात को अंजाम दे डाला और मौके से फरार हो गया जानकारी के अनुसार पड़ोसी 6 वर्षी मासूम को अकेला पाकर उसको बेला फुसला कर अपने घर ले गया और उसके बाद टाइलेट मे ले जाकर बच्ची के साथ दुश्क्रम की वारजात को अंजाम दिया और फिर मौके से फरार हो गया सूचना मिलने पर पहुंचे परीजनों को पीडिक बच्ची न अपनी आपीती बताई जिसके बाद परीजनों ने पुलिस में शिकायत कर मुकदमा दर्श कराया तो महीं पुलिस का कहना है कि पीडिक के परीजिनों की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्श कर लिया गया है और अब बच्ची को मेडिकल परिक्षन के लिए भीजा जा रहा है तो दूसकर मुआ है क्या है पूरा मावला क्या करवाई की जाए करवाई तो उसकी कहरी होनी चाहिए जिससे की ऐसा भोट घर तो घर पूरा गाउं में ऐसा केस नहीं होता चाहिए आपको कैसे पता चला कि यह सब होगा सब लड़की ने मतलग की जब इसको सईसे सब्सक्राइब के बाद में इसको इसको मेरे को बताया था कि मम्मी मेरे साथ ऐसा ऐसा लब भजा न किया करीब कितने बजे की गटना है यह करीब धाई के और तीन के पीच पी गटना है जैसे बासिम के साथ बताय जारा मैसं की कोई तबियत नॉर्ब मैंसे इतना खीक है जोगी तो तरी खाशी बाद है अबी ताजा तरीन खबों के लिए बड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हाप और हल चल